एलो दोस्तो मैं हूँ विपीन आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बताऊँगा कि अगर आपके अधार से मोबाईल नमर और इमेल आईडी लिंक नहीं है या फिर उसको आप अपडेट कराना चाहते हैं तो एक काम आप अपने घर से ही कर सकते हैं इंडिया पोच्ट पेमेंड बैंक ने होम सर्विस शुरू कर दी है जिससे आप घर से ही आप अपने अधार कार्ड में मोबाईल नमर और इमेल आईडी अपडेट करा सकते हैं और अगर आपके घर में कोई 5 साल से कम का बच्चा है तो आप उसका अधार enrollment भी घर से ही करा सकते हैं इसके लिए आपको request register करनी होगी जिसका process मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना अधार center जाए घर से ही अपने अधार में mobile number और email ID लिंक या update कराने के लिए आपको इस page पर आना होगा इसका लिंक मैं अपने description बाक्ष मिदे दूए हूँ simply आप उस पर click करेंगे तो आप इस page पर आ जाएंगे इस page पर आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो दोस्तों आप जिसके भी अधार card में mobile number और email ID रेजिस्टर कराना चाहते हैं या फिर update कराना चाहते हैं तो उसका यहाँ पर आप नाम फिल करेंगे नाम फिल करने के बाद यहाँ पर आप उसका पूरा address फिल करेंगे address फिल करने के बाद यहाँ पर आपना pin code डाल देंगे इसका mobile number अपडेट कराना अधार में फिर उसके बाद यहाँ पर email address यहाँ पर डाल देंगे अगर आप लोग को email address उसमें update या link कराना है तो अगर आप लोग को email address लिंक नहीं कराना तो इसको आप लोग फिल नहीं करेंगे इतना करने के बाद यहाँ पर एक आप लोग अप के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस open होगा तो आप लोग को यहाँ पर देखे select का option आएगा यह तो इस पर आप click करेंगे इस पर click करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको अधार service IPP bank आपको दो service यहाँ पर देता है अगर आपके घर में 5 साल से कम का बच्चा है तो आप इसका अधार यहां से बनवा सकते हैं बच्चे का अधार कार्ड बनवाने के लिए parents का एक document देना होगा और बच्चे का यहाँ पर data word certificate देना परेगा यहाँ पर देखे uid, mobile number, email id to adhar linking update अगर आप लोग को email id और mobile number update कराना है तो simply इस पर आप click करेंगे इस पर click करने के बाद यहाँ पर देखे request OTP का option आ रहा है इस पर click करने के बाद request OTP करने के बाद दोस्तों आप लोग के सामने कुछ इस तरह का interface open होकर आएगा तो आप लोग को यहाँ पर देखे enter OTP received arrival mobile जो आप वहाँ पर mobile number फिल किया है उस पर एक OTP जाएगा तो simply आप लोग को इस पर click करना है चलिए मैं OTP यहाँ पर फिल कर लेता हूँ OTP फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आ रहा है confirm service request तो इस पर आप click करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर देखें confirm service request करने के बाद यहाँ पर आपका request successfully हो चुका यहाँ पर देखें आगा request submitted successfully request refer number इतना है तो दोस्तों अगर आप इसका status चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऊपर देख जाएगा आपको click to track your request simply आप इस पर click करेंगे इस पर click करने के बाद आप लोग को यहाँ पर अपना mobile number भी डाल सकते हैं और आपको जो यहाँ पर request number मिला है simply आप उसको यहाँ पर भी डाल के अपना status चेक कर सकते हैं चलिए मैं यहाँ पर जो मुझे request number मिला है simply मैं उसको डाल कर अपना status देखता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर request number डालने के बाद यहाँ पर जो fetch का option आ रहा है simply इस पर click करेंगे इस पर click करने के बाद यहाँ पर दिखिए status सारा कुछ मेरा दिखाई दे रहा है तो दोस्तों इसके बाद इंडिया post payment bank की तरफ से आपके address पर एक person को भेजा जाएगा जो biometric के through आपके अधार में mobile number और email ID को update या लिंक कर देगा तो दोस्तों ऐसे ही आप लोग अपने घर बैठे ही आपने अधार में mobile number और email ID को update या लिंक करा सकते हैं तो दोस्तों I hope कि आपको ए वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल टेकनिकल वर्सेज बीपिन को सब्सक्राइब करके साथ में bell icon को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे से कोई भी वीडियो अप्लोड हो तो सबसे पहले notification आप लोग को जाए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं कल किसी और एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई